हे गाइस, अस्सलाम वालेकुम and welcome back to my channel. I hope आप सब ठीक होंगे। तो आज हम बनाएंगे Shami kabab. तो चलिए इसकी recipe देखना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले पाव किलो कीमा ले लेंगे।
Hey guys, अस्सलाम वालेकुम and welcome back to my
channel. I hope आप सब ठीक होंगे।
अच्छे।
इसे वॉश करके इसे डाल देंगे। सौ ग्राम चने की दाल ले लेंगे, इसे भी अच्छे से वॉश करके इसमें ऐड कर देंगे। और अब हम इसमें दो छोटे चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे। बड़ा चम्मच है तो आप लोग एक चम्मच ऐड करें। ये है सूखी लाल मिर्च, ये मीडियम तीखी है। दो चम्मच हरा अक्खा धनिया है और एक बड़ी साइज़ की प्याज है। तीखा आप आपके टेस्ट के हिसाब से लेना। ये सब इसमें ऐड कर देंगे। अब हम पाव चम्मच नमक ऐड करेंगे। नमक भी आप आपके टेस्ट के हिसाब से ऐड करना। पाव चम्मच गरम मसाला पाउडर ऐड करेंगे। आधा छोटा चम्मच ज़ीरा पाउडर ऐड करेंगे और पानी ऐड कर देंगे। जितना लेवल में हमारा कीमा ये सब मसाले हैं उतना लेवल तक थोड़ा पानी ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। लिड लगाकर गैस की फ्लेम हाई रखेंगे। जब सीटी आने लग जाए तो स्लो करके पंद्रह मिनट तक पकने देंगे ताकि हमारा गोश्त, दाल वगैरह सब जो है अच्छे से गल जाए। और ये देखिए हमारी दाल और गोश्त जो है कीमा अच्छे से पक गया है। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे ताकि ये अच्छे से ठंडा हो जाए। ये देखिए इसे प्लेट में निकाल कर इसे अच्छे से ठंडा कर लेंगे ऊपर नीचे करके। जब ये ठंडा हो जाएगा तो जार में ऐड करके इसे ग्राइंड कर लेंगे, यानी कि इसे अच्छे से पीस लेंगे। पूरी तरह से ठंडा करके ये ऐड करना, ग्राइंड करना। ये देखिए इस तरह से ग्राइंड कर लेंगे। अब हम इसमें दो चॉप की हुई प्याज है और थोड़ा हरा धनिया एक मुट्ठी और चार पांच हरी मिर्च है इस तरह से बारीक कटी हुई, ये सब इसमें ऐड कर देंगे। तीखा आप आपके हिसाब से ऐड करना। अब हम इसमें एक लेमन स्क्वीज़ कर लेंगे, यानी कि एक नींबू जो है वो अच्छे से निचोड़ लेंगे। और अब हम इसमें एक अंडा ऐड कर देंगे, एक एग एग ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। कीमे के मिक्सचर के साथ अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। ये देखिए और अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना ना भूलना। और अब हम ये देखिए इस तरह से छोटे छोटे बॉल्स बनाकर इस तरह से प्रेस करेंगे। हाथों पे थोड़ा सा पानी अप्लाई कर लेना या तो ऑयल। इस तरह से प्रेस करके इसे कबाब का शेप दे देंगे और साइड से भी इस तरह से देखिए अच्छे से फोर रोल इसका एक कबाब का शेप दे देंगे। इसी तरह से सारे बनाते जाएंगे। और ये अब हम एक पैन में ऑयल गरम करने रख देंगे और इसे शैलो फ्राई करेंगे। गैस की फ्लेम स्लो करके, मीडियम गैस की फ्लेम स्लो टू मीडियम रखेंगे और इसे अच्छे से पकने देंगे। देखिए जब इस तरह से इसका ब्राउन कलर आ जाए, गोल्डन ब्राउन, इसे फ्लिप कर देंगे यानी कि पलट देंगे एक एक करके और दूसरी तरफ से भी अच्छे से पका लेंगे। इसी तरह से जब उसका कलर आ जाए तो ये देखिए इस तरह से दोनों तरफ से पक गया है। अब हम इसे निकाल लेंगे और अब हम इसे लेमन और प्याज के साथ जो है सर्व करेंगे। और अगर आप लोगों को हमारी रेसिपीज़ ऐसी अच्छी लगती है तो like, share, comment and subscribe करना ना भूले। बेल आइकन पर भी क्लिक करना ना भूले। अल्लाह हाफिज़।